नमस्कार, मैं निशा, आप देख रहे हैं big news. panjwara थाना क्षेत्र के माराटीकर गांव में मंगलवार की शाम आग लगी की एक घटना में एक झोपड़ी नुमा घर जलकर राख हो गया। घटना शाम 4 बजे की बताई जा रही है। उस वक्त गृहस्वामी रोजन अंसारी मजदूरी के लिए बाहर गया हुआ था और परिवार के सदस्य भी घर पर नहीं थे। इसी दौरान उनके झोपड़ी में आग लग गई। अचानक आग का धुआं उठते ही ग्रामीणों ने इसकी सूचना Barahat प्रखंड कार्यालय में दी, जहां से अग्निशमन विभाग की टीम ने ग्रामीणों के सहयोग से काफी मशक्कत से आग पर काबू पा लिया। इस दौरान झोपड़ी में रखा सामान जल चुका था और पीड़ित के घर में रखे कपड़े, अनाज, सामान व नकदी जलकर राख हो गई थी। गृहस्वामी रोजन अंसारी ने सीओ से सहायता की गुहार लगाई है। banka जिले के Dhoraiya प्रखंड क्षेत्र अंतर्गत कुरमा गांव के समीप मंगलवार की सुबह 10 बजे अनियंत्रित हाईवा ने बरसार पंचायत के चकमुथुरा गांव निवासी दामोदर शाह का बेटा प्रवीण शाह को Dhoraiya सनहोला मुख्य मार्ग पर कुरमा गांव के समीप छर्री लादे हाईवा ने सामने से टक्कर मार दी, जिसमें कि दो मोटरसाइकिल सवार बुरी तरह से जख्मी हो गया। ग्रामीणों की मदद से जख्मी का इलाज के लिए Dhoraiya सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र लाया गया। इलाज कर रहे डॉक्टर दीपक कुमार ने उपचार करने के बाद स्थिति को गंभीर देखते हुए उसे मायागंज भागलपुर रेफर कर दिया। इधर हादसे के बाद SH 84 सड़क पर लोगों ने जाम लगा दिया। राहगीरों ने जाम की सूचना Dhoraiya पुलिस को दी। सूचना पाकर Dhoraiya थाना प्रभारी महेश्वर प्रसाद राय घटनास्थल पर पहुंचकर लोगों को समझा बुझाकर जाम को हटवाया गया एवं हाईवा गाड़ी की जांच में जुट गई है। amarpur प्रखंड कार्यालय परिसर में राशन कार्ड बनवाने के लिए जुटी अप्रत्याशित भीड़ के कारण मची भगदड़ में दो महिला गिरकर जख्मी हो गई। जख्मी गोपालपुर गांव निवासी कैलाश यादव की पत्नी आशा देवी एवं सहुआ गांव निवासी प्रभास दास की पत्नी विशाखा देवी का प्राथमिक उपचार अस्पताल में डॉक्टर नवल किशोर शाह के द्वारा किया गया। मामले को लेकर जख्मी ने बताया, राशन कार्ड बनवाने के लिए कार्यालय आई थी, तभी भगदड़ मच गई, जिस क्रम में महिला जमीन पर गिरकर जख्मी हो गई। banka जिले के Chandan प्रखंड क्षेत्र के दक्षिणी बारने पंचायत के वार्ड नंबर 5 सिधुड़ी स्थित मध्य विद्यालय सिधुड़ी के प्रांगण में प्रखंड विकास पदाधिकारी दुर्गा शंकर ने राशि निकासी के बावजूद आवास निर्माण नहीं करने की शिकायत पर मामले की जांच हेतु पंचायत का दौरा किया। जांच उपरांत प्रधानमंत्री आवास योजना अंतर्गत पंचायत की बिमला देवी, टूलिया देवी, मनोरमा देवी, सुनीता देवी व सहदेव पुझार द्वारा राशि निकासी के बावजूद आवास नहीं बनाए जाने का मामला सामने आया है। वीडियो ने लाभुकों को कड़ी हिदायत देते हुए कहा, आवास का कार्य जल्द पूर्ण कर ले, अन्यथा आप लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। यहां तक कि राशि की निकासी के बावजूद कार्य पूरा नहीं करने व्यक्ति को चिन्हित कर 18% ब्याज दर के साथ राशि की रिकवरी करते हुए मुकदमा दायर किया जाएगा।
जिन लाभुकों द्वारा प्रथम किस्त की राशि की निकासी कर खर्च कर दिए हैं अथवा आवास कार्य में शिथिलता बनाए हुए हैं, उन्हें नोटिस दिया गया है। इस मौके पर पंचायत के मुखिया सुरेश यादव, वार्ड सदस्य शिल्पा देवी, आवास सहायक पूरन पंडित व ग्रामीण आवास पर्यवेक्षक रविंद्र कुमार मंडल के साथ दर्जनों ग्रामीण मौजूद थे।
करके सरकार का बहुत कड़ा दिशा निर्देश इस संबंध में है कि जिस भी लाभुक के द्वारा आवास निर्माण पूर्ण नहीं किया जाता है तो उनके ऊपर प्राथमिकी दर्ज कर जो उचित कार्रवाई है वो करना सुनिश्चित करेंगे और साथ ही इसमें सर्टिफिकेट केस करके 18% सूद के साथ जो है वो दी गई राशि की वापसी की जानी।
जी।
तो हम लोग जो है यहाँ पर मुखिया जी के अनुरोध पर उपस्थित हुए हैं। मुखिया जी के द्वारा अनुरोध किया गया था कि सर ग्रामीणों पर कार्रवाई नहीं हो, उसके पहले कुछ मोहलत दिया जाए। तो हम लोगों ने बैठक किया है, सभी लोग को समझाया है और सभी लोगों ने वादा भी किया है कि एक हफ्ता के अंदर हम लोग अपने कार्य को युद्ध गति में पूरा करके अपना ढलाई कार्य को पूर्ण करेंगे।
panjwara थाना क्षेत्र के प्रोन्नत मध्य विद्यालय चरसिया के प्रभारी प्रधानाध्यापक सुबोध यादव के द्वारा विद्यालय भवन और परिसर का गांव के कुछ लोगों द्वारा अतिक्रमण किए जाने के लिखित शिकायत panjwara थाने में किए जाने के बाद मौके पर पहुंची panjwara थाना पुलिस ने खूंटा आदि को हटवाया। मौके पर दल बल के साथ पहुंचे panjwara थाना के एसआई आशुतोष कुमार ने ग्रामीणों से सहयोग से अतिक्रमण हटवाया और अतिक्रमणकारियों को कड़ी चेतावनी दी। बता दें कि उक्त मामले को लेकर मंगलवार को दिए आवेदन में प्रोनय मध्य विद्यालय चरसिया के प्रभारी प्रधानाध्यापक सुबोध यादव ने बताया कि वे जब मंगलवार सुबह विद्यालय पहुंचे तो विद्यालय का मेन गेट का ताला टूटा हुआ है एवं गेट की कुंडी मुड़ी हुई दिखाई दी, जिससे गेट खुल नहीं रहा था। जिसके बाद उन्होंने शिक्षकों के साथ panjwara थाना पहुंचकर इसकी जानकारी दी। उन्होंने बताया कि विद्यालय परिसर में ग्रामीण द्वारा अनाज रखा जाता है, साथ ही विद्यालय के बाहर नाद रखकर मवेशी को वहां खूंटे में बांधा जाता है, जिससे भी विद्यालय अध्ययन को आने वाले छात्रों को कठिनाई होती है। जिसकी जानकारी पर थाना के प्रभारी थाना अध्यक्ष अरविंद कुमार सिंह ने वहां पुलिस बल भेजकर अतिक्रमण खाली करवाया। अब वक्त हो चला है आपसे विदा लेने का, लेकिन उससे पहले आप सभी से आग्रह है, अगर आपने अब तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें। साथ ही अगर आप हमारा Facebook पर न्यूज़ देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो कर लें। तो फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।